आधर्णिय प्रधान मंत्री जी, उत्तर प्रदेश के आधर्णिय मुख्य मंत्री जी, आधर्णिय राज्यपाल महोदया, देश के आज विद्यमान सभी पंथ संप्रदायों का प्रतिनी धित्व करने वाले हमारे संत रुशी आचार्य गण और समाज के सब स्तरों का प्रति निधित्व करने वाले निमंत्रित महानुभाव आज का आनंद शब्दों में वरणनाती थे और उसके वरणन करने का प्रयास इसके पहले के वक्तवयों में अच्छा हो गया है ये भी बता दिया गया है और हम जानते भी है कि आज अयोध्या में रामलला के साथ भारत का स्व लवट के आया है और संपूर्ण विश्व को त्रासदी से राहत देने वाला एक नया भारत खड़ा होके रहेगा इसका प्रतीक आज का कारेक्रम बन गया है ऐसे समय में आपके उत्सा का आपके आनंद का वरणन कोई नहीं कर सकता हम यहां पर अनुभव कर रहे हैं पूर् चोटे मंदिर के सामने दूर दर्शन पर इस कारिक्रम को सुनने वाले हमारे समाज के कोरोडों बंधु वहां पहुच ना पाए ऐसे घर-घर के हमारे नागरिक सजन माता भगिनी सब भाव विवहोर है सब में आनंद है सब में उत्सा है और ऐसे समय में जोश की बातों में थोड़ी सी होश की बात करने का काम मुझे ही दिया जाता है आज हमने सुना कि इस प्राण प्रतिष्ठा महुत्सों में पधारने के पूर्व प्रधान मंत्री जी ने कठोर वरत रखा जितना कठोर वरत रखने को कहा था उससे कई गुना अधिक कठोर वरताचरण उन्हों से बाहर क्यों गए थे, रामायन में क्यों गय थे बाहर, तो आयोध्या में कलह हुआ, आयोध्या उस्पुरी का नाम है, जिसमें कोई दarette Tabii within जिसमें कोई कलह नहीं, जिसमें कोई दिविदा नहीं, वो हुआ 14 अवर्ष और वनिवास में कैये, उसब ठीक होने के बाद दुनिया के कलह को मिटा के वापीस आए आज रामलला वापस फिर से आए है 500 साल के बाद जिनके त्याग तपस्या प्रयासों से ये सोने का दिन आज हम देख रहे सुवर्न दिवस देख रहे उनका स्मरन प्राण प्रतिष्ठा के संकल्प में हम लोगों ने कहा आपने सुना होगा स्मरन किया उनकी तपस्या को उनके त्याग को उनके परिश्रम को शतबार सहस्तरबार कोटिबार नमन है राम लला के यहां इस युग में आज के दिन फिर वापस आने का इतिहास जो जो श्रवन करेगा वो राष्ट्र के लिए कर्मप्रवन होगा और उसके राष्ट्र का सब दुखदैन्य हरन होगा ऐसे इस इतिहास का सामर्थ है परण्तु उसमें हमारे लिए कर्तवय का आदेश भी है प्रधान मंत्री जी ने तब किया अब हमको भी तब करना है राम राज्या आने मला है वो कैसा था दैही का दैवी का भौतिका तापा राम राज नहीं कहुई बापा सब नरकरही परस्पर प्रीती चलही स्वधर्म निरतश्रुति नीती सब निर्दंभ धर्म रतपुनी नरु अरु नारी चतुर सब गुनी सब गुनग्य पंडित सब ग्यानी सब कृतद्न्य नहीं कपट सयानी राम राज्य के सामान्य नागरिकों का जो वरणन है हम भी इस गवरों में भारत वर्ष की संताने हैं कोटी कोटी कंठ उसका जैगान करने वाले हमारे हैं हमको इस प्रकार के विवहार को रखने का तप आचरन करना पड़ेगा हमको भी सारे कलह को विदाई देनी पड़ेगी छोटे छोटे परसपर मत रहते हैं छोटे छोटे विवाद रहते हैं उसको लेकर लड़ाई करने के आदा छोड़ेनी पड़ेगी आखिर है क्या ये बात बताई वो सामान्य नागरिक कैसे थे निर्दंभ प्रामाणिक्ता से आचरन करने वाले केवल बाते करने वाले नहीं और बाते करके उसका अहंकार पालने वाले नहीं थे काम करते थे आचरन करते थे और अहंकार नहीं था ऐसे वो थे और धर्मरत थे याने क्या थे इस पर कठिन भाशा में प्रवचन बहुत लंबा हो सकता है लिकिन थोड़े में धर्म के जो चार मूल्य जिनकी चोखट पर धर्म है ऐसा श्रीमत भागवत में बताया है सत्य करु ब्रह्म सत्य है वही सर्वत्र है तो हमको यह जानकर आपस में समन वैसे चलना होगा क्योंकि हम चलते हैं सब के लिए चलते हैं सब हमारे हैं इसलिए हम चल पाते हैं और इसलिए आपस में समन वैं रखकर व्यवार करना यह धर्म का पहला जो पहरे सत्य उसका अचरन है कई योजनाएं गरिबों को रहत दे रहें सब हो रहा है लेकिन हमारा भी करता है यह सरु समाज बांदाव हमारे अपने बंदू हैं तो जहां हमको दुख्ध दिखता है पिड़ा दिखती है वह हम दोड़ जाये सिवा करें दोनों हाथों से कमाएं अपने लिए निव्टम आ याने पवित्रता होनी चाहिए, पवित्रता के लिए संयम चाहिए, अपने को रोकना है, सब अपनी इच्छा है, सब अपने मत, सब अपनी बाते, ठीक होंगी ही ऐसा नहीं, और होगी तो भी अन्यों के भी मत है, अन्यों की भी इच्छा हैं, और इसलिए अपने आपको संयम नागरिक अनुशासन का पालन करना प्राइटी की शतंत्रदेश में नागरिक अनुशासन का पालन करना यही देशभक्ति का रूप है इससे जीवन में पवित्रता आती है और तपस का तो मूर्तिमान उदारन आपके सामने आज दिया गया व्यक्तिकत तपस तो हम करेंगे सामुहिक तपस क्या है संगच्छद्वम संवदद्वम संवो मनावसी जानता हम साथ चलेंगे बोलेंगे आपस में उसमें से एक साहमति का संवाद निकालेंगे एक कही भाषा बोलेंगे वो वाणी मन मचन कर्म समन्मित होगा और मिलके चलेंगे अपने जैश को विश्वगुरु बनाएंगे यह तपस हम सबको करना है पास्सो वर्षों तक अनेक पीडियों ने लग कर परिश्रम करके प्राणों का बलिदान देके खून पसीना बहा कर आज ये आनंद का दिन सारे राष्ट्र को उपलब्द करा दिया उन सब के प्रति हमारे मन में कृतग्यका है मैं यहां बैठता हूँ तो मेरे मन में विचार आता है कि मुझे बिठाया मैंने क्या किया वो तो जो उन्हों ने किया उसका प्रतिनी धी भी मुझे बनाया गया है उस प्रतिनी धी के नाते मैं ये अवदान स्विकार करता हूँ और उनी को अरपन करता हूँ परंतु उनका ये वरत हमको आगे लेके जाना है जिस धर्मस्थापना विश्व में करने के लिए राम का उतार हुआ था उस धर्मस्थापना को अनुकूल स्थिति अपने आचरण में अपने देश में उतपन करना ये अपना करतव्य बनता है राम लला आये हैं हमारे मन को आलाजित करने के लिए उत्षा ही करने के लिए प्रेणना देने के लिए साथ साथ इस कर्तव्य की याद दिला कर उसमें कृति प्रवन करने के लिए आये है उनका आदेश सर पे लेके हम यहां से जाए सब लोग तो यहां आ नहीं सके लेकिन वो सुन रहे देख रहे अभी इस इक्षन से इस व्रत का पालन हम करेंगे तो मंदिर निर्मान पूरे होते होते विश्वगुरु भारत का निर्मान भी पूरा हो जाएगा इतनी क्षमता हम सब की है इसका मैं एक बार स्मरण देता हूँ आप सब को धन्यवाद देता हो और मेरे चार शब्द समाप तकर।